Hello everyone, welcome to NEET UG in 10 brought to you by Unacademy, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ आपको मिलती हैं daily live classes, live test and quizzes, structured courses and unlimited access 24/7 हमारे जितने भी वीडियो लेक्चर्स हैं, जितने भी स्टडी मटेरियल्स हैं उनकी। लेकिन उसके लिए आपको हमसे जुड़ना होगा। Unacademy Learning App download करें गूगल प्ले स्टोर पे जाके या iOS app store पे जाके, एंड then आपको लेना होगा हमारा NEET UG का पेड Subscription हमारे सारे फीचर्स अवेल करने के लिए। इसके लिए कई ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं, 1, 3, 6, 12, 24। सिंस NEET UG का सिलेबस काफ़ी वास्ट है, थोड़ा टाइम टेकिंग होता है, इसलिए एक साल या दो साल का पैकेज सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। एंड आप देखेंगे कि एक साल के पैकेज में आप सिर्फ 6000 ऐड करते हैं तो आपको मिलता है दो साल का package. On top of that, अगर आप मेरा रेफरल कोड LUV10 अपनी स्क्रीन में नीचे आप रेड में देख सकते हैं, ये यूज करते हैं तो आपको मिलेगा एक्स्ट्रा 10% का ऑफ जो भी हमारी बेस प्राइसेस हैं। मेरा नाम Luv Kishore Srivastava है, मैकगिल यूनिवर्सिटी कनाडा में एज अ रिसर्चर मैं इस समय काम कर रहा हूं, और आप मुझसे पर्सनली जुड़ना चाहते हैं तो मैंने अपना टेलीग्राम लिंक नीचे ऐड कर दिया है। तो लास्ट टाइम हमने देखा था कि लाइट, वाटर ऐसे फैक्टर्स कैसे Photosynthesis को इफेक्ट करते हैं, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे दो और फैक्टर्स, जिसमें एक तो आता है कार्बन डाइऑक्साइड CO2, ठीक है, और दूसरा Temperature, ठीक। CO2 आपने देखा, CO2 तो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा क्योंकि पूरी की पूरी Photosynthesis में अब आप देखें तो कार्बन डाइऑक्साइड का फिक्सेशन ही तो हो रहा था। कल आपको बताई थी केल्विन साइकिल, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन हो रहा था पहला स्टेप, और कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन नहीं होगा तो आगे रिडक्शन रीजनरेशन की तो बात ही नहीं आ पाएगी, ठीक है। चलिए तो अब देखते हैं इसमें कि कार्बन डाइऑक्साइड कॉन्सेंट्रेशन कैसे इतना इंपॉर्टेंट फैक्टर है, ठीक। The concentration of carbon dioxide जो एटमॉस्फेयर में होती है दैट इज वेरी लो। कितना होता है? 0.03 से 0.04%, ठीक है। जो एटमॉस्फेयर में अभी हम सांस ले रहे हैं तो उसमें भी कार्बन डाइऑक्साइड की कॉन्सेंट्रेशन कितनी होती है? 0.03 से 0.04%, ठीक है। अच्छा, अब बात आती है increase in concentration up to 0.05%, ठीक है, can cause an increase in carbon dioxide fixation rates, ठीक। कार्बन डाइऑक्साइड अगर बढ़ गई तो जो फिक्सेशन रेट है वो बढ़ जाएगा, लेकिन अब हम 1% दे दिए, 2% दे दिए, तब भी बढ़ता रहेगा क्या? नहीं, 0.05% तक। अब, अब आप इमेजिन करो ऐसे, ये एक है, ये है रेट और ये है कार्बन डाइऑक्साइड की कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है। हम इसको बढ़ाते जा रहे हैं, अभी ये 0.03 है, ठीक है, 0.05 ले लो, और ये 0.1 ले लो, तो ये यहाँ तक तो बढ़ेगा लेकिन फिर कांस्टेंट हो जाएगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखना 0.05 तक बढ़ेगा, इसके आगे नहीं बढ़ेगा, ठीक। और C3 C4 plants हम सब डिस्कस कर चुके हैं, they respond differently to carbon dioxide की कॉन्सेंट्रेशन। कैसे, ये भी देख लो। अच्छा, at low light conditions, low light condition का मतलब क्या होगा, एक दिमाग लगा सकते हो कि, अ, जो लाइट रिएक्शन था हमारा, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर जब हो रहा था, ठीक है, वो मैं बता चुका हूं, वो लाइट रिएक्शन होता था। डार्क रिएक्शन, जहां कार्बन डाइऑक्साइड की फिक्सेशन लाइट में होती है कि डार्क में होती है, डार्क में होती है, तो लाइट का कुछ ज्यादा फर्क पड़ना चाहिए इसमें। That is why neither group responds to high CO2 conditions at low light conditions, ठीक है। अब आगे बढ़ो, एट हाई, लेकिन अगर बहुत ज्यादा लाइट इंटेंसिटी हो जाएगी तो क्या होगा, both C3 and C4 plants show increase in the rate of photosynthesis. लेकिन हम पहले डिस्कस कर चुके हैं एक लेवल तक, 0.05 तक। ऐसा नहीं है कि हम 5% बढ़ा देंगे तो या 0.5% कर देंगे तो 10 टाइम्स हो जाएगा, ऐसा नहीं होता, ठीक है। अब देखो कि दोनों का सैचुरेशन, सैचुरेशन मतलब एक लेवल जो मैं बता रहा हूं कि इतनी कार्बन डाइऑक्साइड मैक्सिमम लेवल है, इससे ऊपर बढ़ाओगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब एक ग्लास है, ठीक, एक ग्लास है मान लो, ठीक, इसमें क्या है, 500 एम एल पानी आ सकता है, तो अभी इस ग्लास को भरते जाओगे तो 500 एम एल तक तो भर जाएगा, उसके आगे तुम 600 एम एल लेके आ गए, एक बॉटल है उससे 600 एम एल डालोगे तो क्या होगा, ग्लास में तो 500 एम एल ही रहेगा ना, बाकी 100 एम एल इधर उधर गिर जाएगा। तो एक कैपेसिटी, इसी को बोलते हैं मैक्सिमम कैपेसिटी या सैचुरेशन, जो मैक्सिमम कैपेसिटी होती है। तो सी फोर प्लांट्स के लिए जो सैचुरेशन होता है दैट इज अबाउट 360 और सी थ्री के लिए होता है 450। तो आपने देखा कि सैचुरेशन कैपेसिटी किसकी ज्यादा है, सी थ्री की ज्यादा है कंपेयर टू सी फोर। यह ध्यान रखना, एक क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि 450 तक हम, हम जीरो से स्टार्ट करें, 450 तक तो ये इंक्रीज करता जाएगा, 450 के बाद कांस्टेंट हो गया। लेकिन अब हम सी फोर की बात करें तो सी फोर थ्री फिफ्टी तक बढ़ेगा, उसके बाद कांस्टेंट हो जाएगा, क्योंकि वो सैचुरेशन लिमिट है, ठीक है। अच्छा, अब बात आती है कि तो फिर क्या देखा आपने कि availability of CO2 levels is limiting to C three plants, ठीक। ये हमने कल भी डिस्कस किया था कि सी थ्री प्लांट्स में क्यों लिमिटिंग होता है, क्योंकि सी थ्री प्लांट्स में सीधे एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड आ रही है, सी फोर में खुद अंदर, अब आप दे-, आपको बताया था कि पी पी कार्बोक्सिलेज ये सब चीजें आपको बताई थी जहां कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रही थी, इसलिए वहां मामला सेट हो जाता है, लेकिन सी थ्री में पंगा फंसता है, ठीक। अच्छा, अब बात है कि the fact that C three plants respond to higher कार्बन डाइऑक्साइड कॉन्सेंट्रेशन अभी आपने ऊपर देखा, by showing increase rate of photosynthesis leading to higher productivity, ठीक है, has been used for some greenhouse crops such as tomatoes and bell pepper, ठीक है। अब ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है? आपने देखा बहुत सारी ग्रीन हाउस गैसेस होती हैं जो आप देखेंगे अर्थ के अगर पर्सपेक्टिव में बात करें तो एक ब्लैंकेट बना देती हैं, ठीक है, अर्थ के चारों ओर। तो क्या होगा कि दिन में सन है, सन जमीन को गर्म करेगा, रात में ये गर्मी वापस रेडिएट होके बाहर निकल जाती, लेकिन ये जो ब्लैंकेट बना हुआ है उस कारण से ट्रैप हो जाती है ये, ठीक, और ओवरऑल Temperature बढ़ जाता है अर्थ का। यही होती है ग्रीन हाउस गैस। अब आप एक रूम इमेजिन कीजिए, क्लोज्ड रूम है, वहां पे कार्बन डाइऑक्साइड है, ठीक, कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होगी ही होगी। उस कारण से क्या होगा कि कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ गई तो वो हीट ट्रैप कर लेती है, तो Temperature का भी खेल यहां पे आ गया, ठीक। अच्छा, अब बात आती है कि they are allowed to grow in carbon dioxide enriched atmosphere that leads to higher yields, ठीक। आप कमरा बंद कर दीजिए तो क्या होगा, रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन को आप रेस्पिरेशन भी जानते हैं, रेस्पिरेशन में कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होती है और प्लांट्स भी रेस्पायर करते हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होती रहेगी। अब रूम के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता जाएगा, ठीक है, और क्या होगा फाइनली, अब जो आपकी फिक्सेशन के लिए कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए उसकी मात्रा बढ़ती जाएगी, क्योंकि कमरा बंद है, रिलीज नहीं हो रही, बाहर एस्केप नहीं कर रही कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। तो उसी ग्रीन हाउस चैम्बर्स बोलते हैं उसको, तो वहां पे ग्रीन हाउस इफेक्ट का भी आपने देखा कैसे यूज हुआ। दूसरी बात आती है Temperature की। अब Temperature का खेल आप देखेंगे कि the dark reactions being enzymatic. अब आप देखो लाइट रिएक्शन में जनरली क्या हो रहा था, इलेक्ट्रॉन इसकी टोपी उसके सर हो रही थी, एक मॉलिक्यूल से इलेक्ट्रॉन दूसरे मॉलिक्यूल में ट्रांसफर हो रहा था, बेसिक लाइट रिएक्शन में यही हो रहा था। कुछ एंजाइम्स की ज्यादा यूज तो पड़ा नहीं। अच्छा, जब और एंजाइम्स हम जानते हैं कि Temperature कंट्रोल, एंजाइम्स क्या होते हैं, बेसिकली प्रोटीन्स होते हैं, एंड प्रोटीन्स जो है हर एक ऑप्टिमम पीएच और Temperature पे काम करता है, ठीक। अब आप Temperature बहुत ज्यादा बढ़ा देंगे तो ये एंजाइम या दूसरा आप प्रोटीन भी समझ सकते हैं वो डीनेचर हो जाएगा, ठीक है। बहुत कम कर देंगे तो इनएक्टिव हो जाएगा, ठीक। इनएक्टिव डीनेचर में क्या डिफरेंस है मैं पहले सब बता चुका हूं। तो अब डार्क रिएक्शंस जो हैं वो एंजाइमेटिकली कंट्रोल्ड हैं, तो Temperature का इफेक्ट इसी पे तो पड़ेगा क्योंकि यहां एंजाइम्स का रोल आ रहा है। जहां इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर का रोल आता है वहां पे कोई फर्क ज्यादा नहीं पड़ेगा, ठीक। अब बात आती है लाइट रिएक्शंस में are also temperature sensitive that they are affected to a much lesser extent. क्यों? रीजन आप जान गए कि वहां एंजाइम्स का उतना रोल नहीं है, तो जहां एंजाइम्स का ज्यादा रोल होगा वो Temperature सेंसिटिव ज्यादा होंगे, यानी कि डार्क रिएक्शन, ठीक। अब देखो C4 plants respond to higher temperatures and show higher rate of photosynthesis, ठीक, Temperature बढ़ने से, whereas C3 plants have much lower temperature optimum. ये बात ध्यान में रखना, इंपॉर्टेंट सवाल बन सकता है, ठीक। तो आपने देखा the temperature optimum for photosynthesis of different plants also depends on the habitat they are adapted to.
अब कैक्टस का प्लांट है, कैक्टस का प्लांट एकदम हॉट टेम्परेचर में रहता है, तो उसका जो टेम्परेचर ऑप्टिमम होगा वो थोड़ा नॉर्मल होगा, और कोल्ड कंट्रीज में जो प्लांट रहते हैं उनके उससे लॉजिकल सी चीज है सोचने के लिए, ठीक है। तो जैसे देखो tropical plants have higher temperature optimum than the plants adapted to temperate climates. Logical बात है, ध्यान रखना ये सब कि कार्बन डाइऑक्साइड और टेम्परेचर ये भी अफेक्ट करता है रेट ऑफ Photosynthesis. दो हमने और पढ़ा था, वाटर और लाइट, ये हम लास्ट लेक्चर में देख चुके हैं। तो I hope कि सारे फैक्टर्स आपको क्लियर हो गए हों। लेक्चर पसंद आया हो तो कमेंट करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो। LUV10 कोड यूज करके Unacademy से जरूर जुड़ना। मुझसे पर्सनली जुड़ना है, मेरी क्लासेस का रेगुलर अपडेट पाना है तो नीचे टेलीग्राम का लिंक ऐड है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय।